बच्चों, ये दर्पण का इस्तेमाल सूचना देने के लिए भी किया जा सकता है। आपने देखा होगा कि जब धूप होती है और हम उसके सामने कोई दर्पण रखते हैं तो उससे टकराकर प्रकाश कहीं और पहुँच जाती है। और इसी प्रकार यदि हम दर्पण को हिलाते हैं तो प्रकाश को अलग-अलग जगह तक पहुँचाया जा सकता है, यानी कि हम सूचना दे सकते हैं। जब हम दर्पण को हिलाते हैं तो प्रकाश की जगह बदल जाती है, लेकिन आप देखेंगे सूरज तो अपनी ही जगह पर है, यानी कि आपतित किरण की दिशा में कोई परिवर्तन नहीं हुआ। परिवर्तन हो रहा है इस परावर्तित किरण की दिशा में, जो किरण इससे टकरा के गई उसमें परिवर्तन हो रहा है। तो क्या यहाँ पर परावर्तन का नियम फेल हो गया? परावर्तन के नियम के अनुसार आपतन कोण और परावर्तन कोण तो बराबर होने चाहिए। जब सूरज अपनी स्थिति पर स्थिर बना हुआ है तो ये परावर्तित किरण क्यों इधर-उधर हो जा रही है? क्योंकि आपने दर्पण को हिलाया है, और जब हम दर्पण को हिलाते हैं तो उसका अभिलंब भी उस दर्पण के साथ-साथ शिफ्ट हो जाता है और इसी कारण परावर्तित किरण की भी पोजीशन शिफ्ट हो जाती है। अब परावर्तित किरण इस दर्पण को घुमाने से कितना चेंज होगा, इसके लिए हम एक एक्टिविटी करते हैं। तो बच्चों, अब हम इस दर्पण को घुमाकर देखते हैं कि इस परावर्तित किरण पर क्या फ़र्क पड़ रहा है। इसके लिए मैं आपतन कोण के मान को 20 डिग्री रखती हूँ। अब देख सकते हैं बच्चों कि जब मैंने आपतन कोण का मान 20 डिग्री रखा है तो परावर्तन कोण भी कितना है, 20 है। अब मैं इस चांदी की सहायता से इस दर्पण को घुमाती हूँ। मैंने इस दर्पण को 10 डिग्री पे घुमाया। अब देख सकते हैं बच्चों, ये परावर्तन कोण का मान कितना हो गया, 40 डिग्री हो गया। पहले तो 20 डिग्री था, अभी 40 डिग्री क्यों हुआ? क्योंकि मैंने इस दर्पण को 10 डिग्री पे घुमाया है और 10 का डबल कितना होता है, 20। इसका मतलब इस परावर्तन कोण पे 20 डिग्री और बढ़ गए हैं, तो कुल मिला के कितने हो गए, 40 डिग्री। यदि मैं इस दर्पण को 10 डिग्री और घुमाऊं, मतलब पहले की स्थिति से अब ये कोण कितना हो गया, 20 डिग्री मैंने घुमाया है। पहले अपतन कोण का मान 20 था, परावर्तन कोण का मान 20 था। अब मैंने इसको दर्पण को 20 डिग्री घुमा दिया। 20 का दुगना कितना होता है बच्चों, 40। तो इस 20 अंश में, इस 20 डिग्री में 40 डिग्री और बढ़ गए, इसलिए परावर्तन कोण का मान कितना हो गया, 60 डिग्री हो गया।
तो बच्चों, इस प्रयोग में हमने पाया यदि हम समतल दर्पण को किसी कोण से घुमाते हैं तो परावर्तित किरण भी घूम जाती है। यदि मैं इस समतल दर्पण को 10 डिग्री से घुमा रही थी तो परावर्तित किरण दुगने कोण अर्थात 20 डिग्री से घूम रही थी, और जब मैंने इसे 20 डिग्री पर घुमाया तो परावर्तित किरण 40 डिग्री पर घूम गई। इसका मतलब ये है कि किसी समतल दर्पण को थीटा कोण से घुमाने पर परावर्तित किरण दुगने कोण अर्थात 2 थीटा से घूम जाती है। तो इस एक्टिविटी से हमने जाना कि यदि दर्पण को हम थीटा कोण से घुमाते हैं तो परावर्तित किरण 2 थीटा कोण से घूम जाती है, यानी कि दुगने कोण से घूम जाती है। और ऐसे ही क्वेश्चन आपको बोर्ड एग्जाम में भी देखने को मिलता है। ये क्वेश्चन एक नंबर में आता है बोर्ड एग्जाम में। वहां पर थीटा ना लिखकर या तो उसका मान दे दिया जाता है या तो आ, कुछ अलग मान दिया जाता है। जैसा कि क्वेश्चन में पूछा जाए कि यदि दर्पण 2 थीटा कोण से घुमाया जाएगा तो परावर्तित किरण डैश कोण से घूम जाएगी। ये खाली स्थान आएगा एक नंबर का। तो यहाँ पर दर्पण को 2 थीटा कोण से घुमाया जा रहा है तो परावर्तित किरण उसके दुगने कोण से घूमेगी, यानी कि आपको वहां पर 4 थीटा लिखना है। या फिर मान दे दिया जाता है, जैसे कि दर्पण को यदि 30 डिग्री से घुमाया जाए तो परावर्तित किरण डैश कोण से घूम जाएगी, तो 30 का डबल होगा 60। तो इस प्रकार आप खाली स्थान में दिए गए प्रश्नों का उत्तर लिख सकते हैं। अब ये समतल दर्पण में प्रतिबिंब किस तरह से बनता है? आपने देखा होगा कि जब आप दर्पण के सामने खड़े होते हैं, आप उस दर्पण में अपने आप को देख पाते हैं, पर आप उस दर्पण के अंदर दिखाई देते हैं। इसीलिए तो छोटे बच्चे बहुत आनंद लेते हैं। यदि उनको दर्पण के सामने खड़ा कर दिया जाए तो उनको ऐसा लगता है कि उस दर्पण के अंदर कोई और छुपा है, और इसलिए बार-बार वो दर्पण को छू-छू कर अंदर घुसे हुए व्यक्ति से बात करने का प्रयास करते हैं। एक्चुअली दर्पण में जो प्रतिबिंब बनता है वो आभासी प्रतिबिंब होता है। मान लीजिए यहाँ पर एक वस्तु है जो कि समतल दर्पण के सामने रखी गई है और यहाँ से आप उसको देख रहे हैं। वस्तु से जो प्रकाश आ रहा है वो प्रकाश दर्पण से टकराने के बाद आपकी आंखों तक पहुंचता है। यहाँ पर हमने दो किरण लिए हैं क्योंकि एक प्रतिबिंब के निर्माण में दो किरणों की आवश्यकता होती है, मिनिमम दो किरणें चाहिए। वैसे प्रतिबिंब का निर्माण तो उस वस्तु से आने वाली सारी किरणों से होता है, लेकिन यहाँ पर हम उसको चित्रित करने के लिए, प्रतिबिंब को बनाने के लिए केवल दो ही किरण लेंगे क्योंकि उतना ही काफ़ी है। तो यहाँ पर जो किरणें आ रही हैं और टकरा के आपकी आंखों तक पहुँच रही हैं, इन किरणों को देखें तो ऐसा प्रतीत हो रहा है कि वो उस बिंदु से आ रही हैं।
वहाँ पर कोई वस्तु है नहीं, लेकिन ऐसा प्रतीत हो रहा है कि वो उस बिंदु से आ रही है और उसी बिंदु पर ही आप इस वस्तु का प्रतिबिंब देख सकते हैं, या यूँ कहे कि उसी बिंदु पर इस वस्तु का आभासी प्रतिबिंब बनता है। हमने आभासी शब्द क्यों इस्तेमाल किया है? क्योंकि वास्तव में वहाँ पर कोई वस्तु नहीं थी जिससे कि किरणें आ रही थी। ऐसा महसूस हो रहा है या ऐसा आभास हो रहा है कि वहाँ पर वस्तु रखी गई है और वहाँ से किरणें आ रही हैं और आप वस्तु का प्रतिबिंब उसी बिंदु पर देख पाते हैं और ये आभासी प्रतिबिंब होता है। ये आभासी प्रतिबिंब दर्पण के पीछे बनता है और देखने से ऐसा लगता है कि हम उस प्रतिबिंब को दर्पण के अंदर देख रहे हैं। माना कि कोई वस्तु समतल दर्पण एम एम डैश से ओ बी दूरी पर है, ए एन दर्पण पर अभिलंब है। परावर्तन के नियमों के अनुसार प्रकाश की किरण ओ ए दर्पण पर आपतित होती है और परावर्तन के पश्चात ए सी दिशा में चली जाती है। प्रकाश की दूसरी किरण ओ बी जो दर्पण से अभिलंबित है, परावर्तन के पश्चात उसी दिशा में वापस आ जाती है। इन दोनों परावर्तित किरणों ए सी व ओ बी को दर्पण के पीछे की ओर बढ़ाने पर वे बिंदु आई पर मिलती हैं, अर्थात वस्तु ओ का आभासी प्रतिबिंब आई पर बनता है। चित्र अनुसार हम देखें, यदि आपतन कोण ओ ए एन बराबर आई है तो बी ओ ए बराबर भी आई होगा, क्योंकि दोनों एकांतर कोण हैं। यदि परावर्तन कोण एन ए सी बराबर आर है तो कोण बी आई ए बराबर भी आर होगा, क्योंकि ये दोनों संगत कोण हैं और संगत कोण दोनों बराबर होते हैं। परावर्तन के नियम के अनुसार अपतन कोण अपवर्तन कोण के बराबर होता है। अतः समीकरण एक दो तीन से यदि हम त्रिभुज बी ओ ए और त्रिभुज बी आई ए देखें तो इन दोनों त्रिभुजों में कोण बी ओ ए बराबर कोण बी आई ए होगा, क्योंकि अपतन कोण अपवर्तन कोण के बराबर होता है। वहीं देखें कि अभिलंब द्वारा 90 डिग्री का कोण बना है, इसीलिए एंगल ओ बी ए और एंगल आई बी ए भी बराबर होंगे, क्योंकि ये दोनों ही 90 डिग्री हैं। यहाँ से हम देखें तो ए बी दोनों में कॉमन है, उभयनिष्ठ भुजा है। इसका मतलब यहाँ पर को भू को सर्वांग समता प्रमेय से, यानी कि कोण भुजा कोण क्योंकि यहाँ पर दोनों कोण बराबर हैं और एक भुजा बराबर है, तो यहाँ पर हम ए एस ए क्राइटेरिया लगाएँगे और उसके अनुसार ये दोनों त्रिभुज ओ बी ए और त्रिभुज बी आई ए ये एक दूसरे के समरूप होंगे और इसलिए यहाँ से हम लिख सकते हैं ओ बी बराबर बी आई, यानी कि वस्तु दर्पण से जितनी दूरी पर है उतनी ही दूरी पर दूसरी ओर प्रतिबिंब होगा। अब इसी पर आधारित हम एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन करते हैं। यदि कोई वस्तु समतल दर्पण से 30 सेंटीमीटर की दूरी पर स्थित है, तब समतल दर्पण द्वारा बनने वाले प्रतिबिंब की वस्तु से कुल दूरी ज्ञात कीजिए।
हल प्रश्न में दिया गया है दिया गया है कि वस्तु की समतल दर्पण से दूरी बराबर कितनी है? 30 सेंटीमीटर। और हमें वस्तु की दूरी समतल दर्पण से, हमें समतल दर्पण द्वारा बनने वाले प्रतिबिंब की वस्तु से कुल दूरी ज्ञात करनी है। हम जानते हैं कि वस्तु का प्रतिबिंब समतल दर्पण से उतनी ही दूरी पर बनता है। जितनी दूरी पर समतल दर्पण से दूर वस्तु रखी गई है। वस्तु रखी गई है। और यहाँ पर हमने देखा कि वस्तु जो है वो समतल दर्पण से कितनी दूर रखी गई है? 30 सेंटीमीटर। अतः प्रतिबिंब की दर्पण से दूरी अतः प्रतिबिंब की दर्पण से दूरी वो बराबर भी कितना हो जाएगा? 30 सेंटीमीटर। तो अब हम वस्तु से प्रतिबिंब की दूरी ज्ञात कर सकते हैं। वस्तु से प्रतिबिंब की दूरी वो बराबर होगी 30 सेंटीमीटर और धन 30 सेंटीमीटर, क्योंकि पहले वस्तु से दर्पण तक की दूरी 30 सेंटीमीटर और फिर दर्पण से प्रतिबिंब की दूरी भी 30 सेंटीमीटर है। तो वस्तु से प्रतिबिंब तक की कुल दूरी होगी 30 धन 30 यानी कि 60 सेंटीमीटर। इस प्रकार प्रश्न हल हुआ।
आपने देखा होगा कि जब आप दर्पण के पास आते हैं तो आपका प्रतिबिंब भी आपके पास आ जाता है। जब आप दर्पण से दूर जाते हैं तो प्रतिबिंब भी दर्पण के अंदर आपसे दूर जाता है। मतलब इस प्रतिबिंब की स्थिति वस्तु की स्थिति पर निर्भर करती है। वस्तु कितनी दूरी पर दर्पण के सामने रखा है। वस्तु जितनी दूरी पर दर्पण के सामने रखा होता है उसका प्रतिबिंब भी उतनी ही दूरी पर दर्पण के अंदर या दर्पण के पीछे बनता है। और इसी कारण जब आप दर्पण से दूर जाते हैं तो आप छोटे नजर आते हैं, आप दर्पण के पास आते हैं तो आप अपने एक्चुअल साइज में होते हैं, लेकिन जैसे जैसे आप दूर जाते जाते हैं आपका प्रतिबिंब छोटा होते जाता है। तो वस्तु की साइज या हाइट यदि वही है तो प्रतिबिंब के आकार में क्यों परिवर्तन हो जाता है? ये डिपेंड करता है दर्पण से दूरी पर। इसको समझने के लिए हम एक उदाहरण लेते हैं। आपने इलेक्ट्रिकल टावर्स को देखा है जो काफी ऊंचे होते हैं, जिसमें से ट्रांसमिशन लाइन होकर गुजरती है। आप यदि उसके नीचे खड़े रहें तो आप एक बार में उस टावर को देख भी नहीं पाएंगे। उसकी हाइट इतनी होती है कि आपको पूरा गर्दन घुमाकर ऊंचा करके उस टावर को देखना पड़ेगा। लेकिन वही टावर यदि पहाड़ों पर कहीं लगा होगा वो आपको इतनू सा दिखाई देता है, मतलब बहुत ही छोटा होता, वही आकार का है लेकिन वो दिखता छोटा है। वस्तु की आकृति मतलब उसकी हाइट डिपेंड करती है दर्शन कोण पर।
दर्शन कोण वो कोण होता है जो कोई भी वस्तु आपकी आंखों में बनाती है। मतलब वस्तु से निकलने वाली किरणें जो आपकी आंखों में कोण बना रही है उसे हम दर्शन कोण कहते हैं। तो जब वस्तु आपके पास होगी तब उसके द्वारा बनाया गया दर्शन कोण अधिक होगा। वस्तु जब आपसे दूर होगी उसके द्वारा बनाया गया दर्शन कोण आपकी आंखों पर कम होगा। और यदि दर्शन कोण का मान अधिक होता है तो वस्तु बड़ा दिखता है और दर्शन कोण का मान कम होने से वस्तु छोटा दिखता है। आपने सूर्य ग्रहण के बारे में सुना है। सूर्य ग्रहण में क्या होता है? हम जानते हैं कि सूर्य के चारों ओर पृथ्वी चक्कर लगा रही है और पृथ्वी के चारों ओर चंद्रमा। जब सूरज और पृथ्वी के बीच में चंद्रमा आ जाता है उस कंडीशन में हम सूरज को नहीं देख पाते। यह सूरज से आने वाला प्रकाश उस चंद्रमा से रोक दिया जाता है, जिसके कारण सूर्य ग्रहण हो जाता है। यानी कि चंद्रमा की छाया पृथ्वी पर पड़ती है। या यूं कहे कि हम सूरज को नहीं देख पाते, अंधकार हो जाता है थोड़े समय के लिए, जब पूर्ण सूर्य ग्रहण होता है तब। तो चंद्रमा का आकार तो बहुत छोटा है सूरज की तुलना में, तो चंद्रमा किस प्रकार सूरज से आने वाली किरणों को रोक लेता है, ये निर्भर करता है दर्शन कोण पर। एक ऐसी स्थिति आती है जब चंद्रमा के द्वारा आपकी आंखों पर बनाया गया दर्शन कोण और सूरज के द्वारा आपकी आंखों में बनाया गया दर्शन कोण दोनों का मान एक हो जाए, समान हो जाए, तो उस समय चंद्रमा सूरज की आकृति का नजर आता है और इसीलिए वो सूरज को पूर्ण रूप से ढक देता है जब पूर्ण सूर्य ग्रहण की स्थिति होती है, और यही सूर्य ग्रहण होता है। इसलिए तो हम कहते हैं कि सूर्य ग्रहण हर जगह से नहीं दिखाई देता। पृथ्वी के किसी भाग पर हमको सूर्य ग्रहण दिखता है और किसी भाग पर नहीं दिखता, क्योंकि उस भाग पर दर्शन कोण का मान सूरज और चंद्रमा के लिए सेम होता है। तो ये नहीं कि पृथ्वी के हर जगह पर उस दर्शन कोण का मान सेम हो। इसीलिए ये सूर्य ग्रहण पृथ्वी के किसी हिस्से पे स्पष्ट दिखता है और किसी हिस्से में तो सूर्य ग्रहण का पता चलता ही नहीं। और इसीलिए ही जब आप आईने के सामने खड़े होकर आगे और पीछे की तरफ मूव करते हैं तो आपका प्रतिबिंब भी बड़ा या छोटा होते जाता है। वो निर्भर करता है कि उसके द्वारा आपकी आंखों में दर्शन कोण कितना बन रहा है। अधिक दर्शन कोण बनता है तो प्रतिबिंब बड़ा दिखता है, जब दर्शन कोण छोटा हो जाता है तो प्रतिबिंब भी छोटा हो जाता है।
आप जब आईना देखते हैं बच्चों तो आपने देखा होगा किसी आईने में हमारा सिर्फ चेहरा ही नजर आ रहा है। जब हम पीछे खिसकते जाते हैं तो धीरे-धीरे हम अपने शरीर के बाकी हिस्सों को भी देखते जाते हैं। और कभी-कभी तो ऐसा होता है हम कितना भी पीछे खसक जाएं, हमको अपना पूरा प्रतिबिंब कभी भी आईने में दिखाई ही नहीं देता। तो पूरा प्रतिबिंब देखने के लिए आईने की लंबाई कितनी होनी चाहिए? मान लीजिए आप इस आईने के सामने खड़े हैं, आपके पैरों से जो किरणें दर्पण में टकरा रही है, टकराकर आंखों तक पहुंचेगी। सिर से भी जो किरणें आ रही हैं वो टकराकर दर्पण से आपकी आंखों में पहुंचेगी और इस प्रकार आप अपने पैर से लेके सिर तक का पूरा हिस्सा देख सकेंगे, क्योंकि पैर से लेके सिर तक बॉडी में जितने भी पार्ट्स होंगे वो सारी किरणें टकराकर आपकी आंखों तक पहुंचेगी और उसके कारण ही इमेज दर्पण के अंदर आपको दिखाई देगा। वैसे जब मैं कहती हूँ कि आपके पैरों से किरणें आ रही हैं या सिर से किरणें आ रही हैं, तो आप कोई प्रकाश स्रोत नहीं है जो आपसे किरणें प्रोड्यूस हो। एक्चुअली वो किसी प्रकाश स्रोत की किरणें हैं जो आपके सिर से या पैर से टकराकर आगे की ओर बढ़ रही हैं। तो बच्चों, वैसे ही जब भी मैं किसी वस्तु की भी बात करूं कि वस्तुएं से किरणें आ रही हैं, तो वस्तु यदि प्रकाश स्रोत ना हो तो उनमें से कभी भी किरणें नहीं आ सकती। वो कोई प्रकाश स्रोत ही है जिससे कि प्रकाश किरणें आ रही हैं और वस्तु से टकराकर हमेशा आपकी आंखों तक पहुंच रही हैं और वो वस्तु आपको दिखाई दे रही है।
त्रिभुज HPE व त्रिभुज EQF को यदि हम ध्यान से देखें, हमारे सिर H से आ रही किरण P पर परावर्तित होकर हमारी आंख E में प्रवेश करती है और हमें हमारे सिर का प्रतिबिंब H डैश दर्पण के पीछे बना हुआ दिखाई देता है। इसी प्रकार हमारे पैर F से आ रही प्रकाश किरण Q से टकराकर हमारी आंख E में पहुंचती है और F डैश पर पैर का प्रतिबिंब बनता है। इसी प्रकार अन्य बिंदुओं का प्रतिबिंब भी H डैश F डैश के बीच बनता है। अर्थात पूर्ण प्रतिबिंब बनने के लिए दर्पण का केवल PQ भाग ही उपयोग में आता है। इसलिए तो जब हम किसी दर्पण से दूर जाते हैं तो धीरे-धीरे हमको उस दर्पण में प्रतिबिंब दिखने लगता है। पूरा प्रतिबिंब देखने के लिए यह जरूरी नहीं कि दर्पण हमारे पैर के सीधे में रखा हो। यदि दर्पण हमारी आंखों के सीधे में रखा है तो एक निश्चित दूरी पर भी हमें अपना पूरा प्रतिबिंब दिखाई देता है। अब इसी चित्र में ही त्रिभुज HPE व त्रिभुज EQF में PR व QS को क्रमशः HF पर अभिलंबित कीजिए। कोण I1 बराबर कोण R1 है, क्योंकि परावर्तन के पहले नियम से आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है। वैसे ही कोण I2 बराबर कोण R2 होगा। यहाँ पर भी परावर्तन का नियम लागू होता है, इसलिए HR बराबर होगा RE।
यानी कि एच ई अपॉन टू और एस एफ़ बराबर होगा एस ई यानी कि ई एफ़ अपॉन टू। अब पी क्यू बराबर आर एस है। आर एस को हम लिख सकते हैं R E plus E S तो पी क्यू बराबर होगा R E plus E S और यहाँ से पी क्यू बराबर होगा H E upon two plus E F upon two. P Q बराबर होगा one by two H E plus E F और H E plus E F बराबर होगा एच एफ़। तो हम लिख सकते हैं पी क्यू बराबर one by two H F. अर्थात दर्पण का उपयोगी भाग उस व्यक्ति की लंबाई का आधा होगा जो दर्पण में अपना प्रतिबिंब देख रहा है। चूँकि क्यू एम डैश बराबर एस एफ़ है तो क्यू एम डैश बराबर ई एफ़ अपॉन टू होगा। अर्थात दर्पण को आंख के स्तर के आधी ऊंचाई पर रखने की आवश्यकता होगी। इसका मतलब हमें अपना पूरा प्रतिबिंब देखने के लिए हमारी लंबाई के आधी लंबाई का दर्पण की आवश्यकता होगी। और ये दर्पण कितनी ऊंचाई पर रखे जाना चाहिए? चूँकि क्यू एम डैश बराबर एस एफ़ है तो क्यू एम डैश बराबर ई एफ़ अपॉन टू होगा। अर्थात दर्पण को आंख के स्तर के आधी ऊंचाई पर रखने की आवश्यकता है। आधी लंबाई का दर्पण लें और उसे अपने आंख के स्तर के आधी ऊंचाई पर रखें तो हमें अपना पूरा प्रतिबिंब दिखाई देगा। तो चलो बच्चों, इस पर आधारित एक आंकिक प्रश्न बनाते हैं।
एक व्यक्ति की लंबाई 160 सेंटीमीटर है। उसे अपना पूर्ण प्रतिबिंब देखने के लिए कितनी लंबाई के दर्पण की आवश्यकता होगी? चलिए इसका हल देखते हैं। प्रश्न में दिया गया है दिया गया है कि व्यक्ति की लंबाई कितनी है? व्यक्ति की लंबाई कितनी है? व्यक्ति की लंबाई है 160 सेंटीमीटर। व्यक्ति की लंबाई 160 सेंटीमीटर। और हमें यह ज्ञात करना है कि उसे अपना पूर्ण प्रतिबिंब देखने के लिए कितनी लंबाई के दर्पण की आवश्यकता होगी। तो हम यह जानते हैं, हम जानते हैं कि व्यक्ति को अपना, हम जानते हैं कि व्यक्ति को अपना पूर्ण प्रतिबिंब देखने के लिए अपने लंबाई की आधी दर्पण की लंबाई की आवश्यकता होती है। यानी कि यदि व्यक्ति की लंबाई 160 है तो हमें जो दर्पण की लंबाई चाहिए होगी वो इसका आधा होना चाहिए। अपने लंबाई की आधी लंबाई वाले दर्पण की आवश्यकता होती है। तो इसके अनुसार दर्पण की लंबाई कितनी होनी चाहिए? दर्पण की लंबाई जिसमें 160 सेंटीमीटर वाला व्यक्ति जो है वो अपना पूर्ण प्रतिबिंब देख पाएगा, वो होगी 160 बटे दो, यानी कि 80 सेंटीमीटर। इस प्रकार यह प्रश्न हल हुआ। अतः एक व्यक्ति की लंबाई यदि 160 सेंटीमीटर है तो उसे अपना पूर्ण प्रतिबिंब देखने के लिए कम से कम 80 सेंटीमीटर के लंबे दर्पण की आवश्यकता होगी।